स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। Sarah Sarosh का लेटेस्ट व्लॉग देखा मैंने। एंड ऑनेस्टली um, मैं बोलूँ तो मुझे एक्सपेक्टेड था कि ऐसा कोई रिप्लाई या रिस्पॉन्स आएगा क्योंकि उस वीडियो पे uh, जो कि बहुत ही फ़ेमस हो चुका है अब सारा का वो वीडियो जिसमें उनको थ्री लाख प्लस हालाँकि कुछ लोगों को तो ये भी लगता है कि तीस लाख या ऑलमोस्ट पंद्रह से तीस लाख के गिफ्ट थे जो कि सारा को किसी सब्सक्राइबर फाल्गुनी ने भेजे। हालाँकि वो लोगों का अंदाज़ा और अजम्पशन है। बट मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि ये नॉर्मल सिनेरियो नहीं है। बहुत बड़े बड़े व्लॉगर देखे हैं हमने, बहुत बड़े बड़े क्रिएटर्स देखे हैं। किसी को भी पंद्रह से तीस लाख का गिफ्ट मिलते हुए मैंने तो नहीं देखा। हो सकता है किसी को मिलता भी हो। But in the normal scenario no one would really make a vlog out of it और प्रमोट सच अ थिंग because देखा जाए तो सही तो नहीं है ना कि कोई अपना हार्ड अर्न मनी लैक्स में यूज़ करके किसी को गिफ्ट भेजे इतने सारे और उसके बाद वो व्लॉग बनाए और बोले कि हमने तो मेजरमेंट्स भेजी थी। And for my crew and for my people it is very very normal to share my measurements with others. वो बात मैं मान सकती हूँ ब्रांड्स के केस में, बट एक सब्सक्राइबर को पर्सनल डिटेल्स इस हद तक देना कि अंडरगारमेंट्स की डिटेल्स मेजरमेंट्स दी गई, वो मुझे थोड़ा ऑकवर्ड और वियर्ड लगा। बट सारा इस सारा वो एक बात को जस्टिफाई कर रही है थ्रू द फैक्ट कि वो कह रही है कि बहुत ज़्यादा हेट है, इसमें मेरी तो कोई गलती नहीं थी कि मैंने आ, ये गिफ्ट एक्सेप्ट करे, किसी ने मुझे भेजे हैं। हाँ, ये बात सच है कि आपको किसी ने भेजे और इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। आइडली किसी का गिफ्ट लेना गलत होता भी नहीं है। पर आ, मैंने कमेंट देखा था, ये देखिए आप लोग, सारा जो है वो कहीं ना कहीं आ, लोगों को लग रहा है that she is slowly becoming the Jacqueline of internet. अब इसकी इंटरप्रिटेशन बहुत सारी हो सकती हैं, बट मैं इतना बोलना चाहूँगी सारा को दैट मैंने पास्ट में सारा के बहुत सारे व्लॉग्स देखे हैं and I was always surprised to see how everyone appreciated this girl so much, and that's because she is been working hard. सबको दिखता था कि हाँ, वो जो कहती है ना हसल हसल हसल, भाई अपना घर बना रही है, बहुत इन्वॉल्व रहती है हर प्रोसेस में, लगातार रील्स भी डालती है, ट्रैवल भी बहुत करती है। तो भर भर के सारा के सब्सक्राइबर्स ने उसको हमेशा अप्रिसिएशन दी है, मोटिवेट करा है, उसको बहुत सपोर्ट करा। And there is no doubt about the fact कि बहुत सारे और भी क्रिएटर्स हैं, but she is someone who does not come from very influential background. तो ये सब्सक्राइबर्स के बल पे ही है कि वो ज़ीरो टू टेन लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर पे पहुंच गई। अपने कंटेंट, ऑफ कोर्स मेहनत तो थी ही, इसमें कोई शक की बात नहीं है, हसल तो थी ही, पर सब्सक्राइबर्स का सपोर्ट नहीं आएगा और उनका फीडबैक नहीं होगा जिसके बेसिस पे कंटेंट बनता है, तो इंसान आगे नहीं बढ़ सकता। अब इस बार पहली बार इतना सब्सक्राइबर से हेट मिला, तो maybe this is quite an overwhelming experience for her.
But at the same time कुछ बातें जो अभी रिसेंटली सारा ने कही, वो मुझे अच्छी नहीं लगी। As a subscriber I felt bad because come on मतलब इतनी अप्रिसिएशन हर रील पे मिलती है। अभी जब पैक एक्स सारा का लॉन्च हुआ था, लोगों ने कितना मोटिवेट किया था। हाँ थोड़ा सा लोगों को लगा था कि भाई आप इसको ओवर हाइप कर रहे थे बट सबका ओपिनियन ऐसा नहीं था। लोग बहुत खुश थे। कितने सारे Subscribers ने लंबे लंबे मैसेज लिखे that we are proud of you girl you did it but वही लोगों ने जब क्रिटिसिज्म लिखा तो वो बुरे या गलत कैसे हो जाते हैं? सारा ने बोला, मेरे परिवार को कोई बोलेगा तो मैं नहीं सहूँगी। आप मुझे बोलो और बस कर दो, मैं तो व्लॉग्स नहीं डालूँगी and all of that but Sara let's admit the fact कि ये व्लॉग्स आप हमारे लिए नहीं, आप अपने लिए डालते हो। आपको जो यूट्यूब से मोनेटाइजेशन मिलता है फॉर that matter her creator को मिलता है तो उस पैसे के लिए आप क्रिएटर्स कंटेंट डालते हो और ना कि Subscribers के लिए सिर्फ़। हाँ Subscribers के लिए तो होता ही है, उनकी ही चॉइस के बेसिस पे आप डालते हो, पर मेन रीज़न होता है मोनेटाइजेशन अगर आप ये बोल रहे हो कि मैं आपसे व्लॉग से डालूँगी, अगर आप लोगों ने ऐसे ही करा तो मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि उन्होंने एक चीज़ देखी जिसमें आप बिल्कुल भी सही तरीके से रिएक्ट नहीं कर रहे थे एंड ये भी समझी कि आपको ऐसा कोई वीडियो नहीं डालना चाहिए था। But move on from that and that is important for you क्योंकि आप ही इस बातों से आगे नहीं बढ़ोगे तो Subscribers कैसे बढ़ेंगे? अगर आपने अपनी गलती से सीखा सॉरी मांगा that's good पर बैठ के बोलना कि मेरे परिवार को, आपके परिवार को कुछ नहीं बोला गया। आपके परिवार के लिए किसी ने कुछ नहीं बोला। इनफैक्ट मैं तो बोलूँगी as a subscriber I love a family and most of the times मैंने तो नब्बे प्रतिशत ऐसे कमेंट पढ़े हैं जहाँ पे कभी उसके फादर की तारीफ़ हो रही होती है, कभी उसके मॉम की बहुत तारीफ़ हो रही होती है कि आंटी सीरियस रहने के साथ साथ बहुत ही जॉली नेचर की भी है। You know बीच बीच में जैसे वो मज़ाक करती है सारा से बड़ा अच्छा लगता है। एंड ऑफ़ कोर्स उनकी नानी भी बहुत प्यारी है सिस्टर भी बहुत शांत और अच्छी है और उनका जो नेफ्यू है वो तो है ही अच्छा। तो why will we ever say anything about your family when your family was not even involved in this vlog यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ़ हमने सारा का रिएक्शन देखा। ये देखा कि वो ओवर the top reaction हर चीज़ को दे रही है और ऐसे दिखा रही है कि ओ माई गॉड मुझे ये भी चाहिए था, मुझे वो भी चाहिए था। हाँ आपको नहीं पता था कि क्या क्या आ रहा है। पर क्या इतनी मिसकम्युनिकेशन या कम्युनिकेशन गैप रहता है आपके और आपकी टीम में कि उन्होंने आपको थोड़ा सा भी नहीं आइडिया दिया कि हमने इतनी सारी मेजरमेंट्स दी हैं। थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा ना कि ये सब कुछ आने वाला है, कि इतने पर्सनल डिटेल्स अंडरगारमेंट्स की डिटेल्स मेजरमेंट्स तक आपकी टीम ने किसी सब्सक्राइबर फाल्गुनी को दिए। इतना नन्ना बच्चा कोई नहीं होता, कोई रोटी को चोची नहीं बोलता, सब रोटी खाते हैं, सब समझते हैं। और मैं इतना ही कहूँगी कि अभी तक सारा ने अपने आप को ये दिखाया that I am self made तो आपके लोगों को वही तो एस्पेक्ट पसंद आ रहा था। ये बैठे बिठाए पंद्रह बीस लाख के गिफ्ट्स कोई नहीं देता, ऐसा मुझे लगता है, और आपके कई सारे Subscribers को भी लग रहा है। और मैं एक और चीज़ बताती हूँ, आज के डेट में फ्री में कोई थप्पड़ भी नहीं मारता। और रही बात जेन्युइन Subscribers की तो वो लोग most of the times hand written letters या फिर छोटी छोटी गिफ्ट ज़रूर देंगे, पर इतने महँगे लाखों के गिफ्ट्स देना ये फीजिबल या पॉसिबल दोनों ही नहीं लगता।
इस बात पे मैंने पहले भी अपने लास्ट पॉडकास्ट पे जो सारा पे थी उसमें कहा था कि अगर सारा सेंसिबल होगी तो इस क्रिटिसिज्म को समझदारी से लेगी, अपनी गलती से सीखेगी और आज के बाद अगर ये गिफ्ट एक्चुअली में किसी सब्सक्राइबर से आया है तो फ्यूचर में इस तरीके के वीडियोस नहीं बनाएगी और ऐसी बातें इंकरेज नहीं करेगी। क्योंकि मैं यही समझती हूँ कि सब लोग बहुत हार्ड अर्न मनी कमाते हैं और अगर जेनुअनली किसी सब्सक्राइबर ने अपना हार्ड अर्न मनी लगा के इतना सब कुछ सारा को दिया है जिससे वो डायरेक्टली बात भी नहीं करती, अपनी टीम के थ्रू तो बात करती है। तो यही बोलूँगी कि एक तो या तो ये एटीट्यूड गलत है फिर कि भैया आप किसी से लाखों के फेवर ले रहे हो जो कि आप पहले भी ले चुके हो कुछ हज़ारों के, जब आपको गिफ्ट भेजे थे लग्जरी प्रोडक्ट्स लग्जरी कॉस्मेटिक्स भेजे थे आपके सब्सक्राइबर ने, आपको तो उसी टाइम उनको ढूंढ के कॉल करके उनसे बात करनी चाहिए थी। बट आपकी टीम बात करती है, टीम मेजरमेंट सेंड करती है और इतना बड़ा पैकेज एक्सेप्ट करना बहुत और बातें हैं। मैं लीगल डिटेल्स में तो अभी जा भी नहीं रही क्योंकि I don't want to touch upon that, I don't want a creator like her to fall in trouble. तो मैं बस इतना चाहती हूँ कि सारा समझे कि ये कल्चर ही गलत है जहाँ हम किसी से लाखों की गिफ्ट लें, क्योंकि कहीं ना कहीं लगता है कि भाई ये फिर मुश्किल में ना फंस जाए। बहुत सारे प्रेसिडेंट्स यानी प्रीवियसली ऐसे बहुत सारे केसेस इन एग्जिस्टेंस रहे हैं जहाँ पे सेलिब्रिटीज़ ने ऐसे ऐसे गिफ्ट लाखों के लिए तो हैं पर उससे ज़्यादा करोड़ों की उनको अपनी रेपुटेशन पड़ गई।
जब बात
बात आई तफ्तीश की और उसके बाद जब सच्चाई सामने आई तो क्या गुडविल रह गई उस इंसान की, उस सेलिब्रिटी की, हम सबको पता है। तो इसलिए मैं कहूँगी कि सारा के लिए जो जेन्युइन Subscribers हैं वो उसका अच्छा ही कह रहे हैं। कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि वक्त रहते आप वापस कर दो, इतने फेवर किसी से लेना, वो भी कोई ऐसा इंसान जिसकी शक्ल नहीं है, जिसकी एग्जिस्टेंस पर्सनैलिटी कुछ नहीं है, अभी तक तो हमें कम से कम नहीं दिखी है। नहीं तो जो इंसान इतने लाखों की चीज़ें भेज सकती हैं, सकता नहीं सकती हैं, वो क्या सामने आके इतनी प्यारी क्रिएटर को डिफेंड नहीं कर सकती?
अपनी
छोटा सा वीडियो मैसेज बना के ये नहीं कह सकती कि I am the one who sent so many things to Sara, I am a genuine subscriber. But ये कहना, मैसेजेस में ये दिखाना, मतलब था मैसेजेस का स्क्रीनशॉट था जिसमें फाल्गुनी ने बोला कि I don't have social media accounts, self was suspicious and raises a lot of eyebrows.
in.
So I hope Sara कि सिर्फ आईब्रोज बनाने में या मेकअप अच्छे से करके दिखाने में आपका ध्यान हो और उनको रेज करने में नहीं, क्योंकि जब वो रेज होती हैं तो जो आपके Subscribers हैं उनका दिल कहीं ना कहीं आपके कंटेंट से उठ जाता है। Last year really felt bad that she was crying. I hope आज के बाद कभी भी सारा को रोना ना पड़े और अपनी Subscribers की बात सुनते हुए वो हंसी खुशी ऐसा कंटेंट बनाए जो हम देखना चाहते हैं, और वो है हार्ड वर्किंग हसल करती हुई सारा का। आज के लिए इतना ही। Do not forget to like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. फरी बच्चों को खाना खिलाते रहिए जिसमें कैट्स, डॉग्स, गौ माता सब आते हैं। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।